Lecture number 11 exercise 4.1 MT और सीटी वालों के लिए 9.1 ईटी वालों की ये वही कंटिन्यूएशन है, यानी वही आपकी जो एक्सरसाइज है वो हम जारी रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव इसमें देखें। फिफ्थ क्वेश्चन हमारा है x over x minus a x minus b into x minus c अगर है तो आप इसको कैसे वो करेंगे partial fraction के लिए? आप करेंगे यहाँ पे फर्स्ट के लिए a over x minus a b over x minus b और c over x minus c linear वाले लेंगे, फिर उसके बाद इसका एलसीएम लेके इससे दोनों तरफ समझो आपने मल्टीप्लाई कर देना है। एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा, यहाँ जब इससे इसको डिवाइड करेंगे तो x minus a x minus a से कैंसिल, ए के साथ आ जाएगा x minus b into x minus c plus b के साथ आएगा एक्स माइनस बी कैंसिल तो x minus a into x minus c और लास्ट वाले सी के साथ आ जाएगा x minus a into x minus b. फिर आपने मेथड के मुताबिक जो है वो बारी बारी सबको ज़ीरो की इक्वल पुट करना है। पहले पुट करेंगे put x minus a, let suppose हम ज़ीरो पुट करते हैं तो इसका मतलब है कि जो x की वैल्यू यहाँ हमारे पास आएगी वो a आ जाएगी। इसको आप इस इक्वेशन में पुट करते जाओ, इसको इक्वेशन टू का नाम दें और इसको इक्वेशन नंबर वन का। टू में पुट करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ए इज इक्वल टू, अब देखें x माइनस ए अगर हम ज़ीरो रखते हैं तो b और c जो हैं वो यहाँ इस केस में क्या हो जाएंगे, ज़ीरो हो जाएंगे। ए की वैल्यू हमारे पास आएगी a into a minus b into a minus c. इसका मतलब है कि जो कैपिटल ए की वैल्यू है वो a over a minus b into a minus c आ जाएगी। सिमिलरली आपने क्या करना है, पुट करना है again, put x minus b is equal to zero. इसका मतलब है कि हमारे पास जो x की वैल्यू इस केस में आएगी वो b आ जाएगी। इसको भी इस इक्वेशन नंबर टू में पुट करें। अब इसमें जब x माइनस बी ज़ीरो होगा तो a की कोफिशिएंट ज़ीरो हो जाएगा और c का ज़ीरो हो जाएगा और हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो b की आएगी, b into b minus a b minus c. इसका मतलब ये हुआ कि जो कैपिटल B है वह हमारा आ रहा है b over b minus a into b minus c. फिर आपने पुट करना है ए की, वो जो है फैक्टर रह गया जो पुट करोगे x minus c is equal to zero, इसका मतलब है कि x आ जाएगा c की इक्वल और इसके लिए आपके पास जो है वो आपको मिलेगी किसकी वैल्यू, ये देखें x माइनस सी ज़ीरो तो a किस कोफिशिएंट ज़ीरो, x minus b का भी ज़ीरो तो सी की वैल्यू यहाँ से हमें मिलेगी। यह आ जाएगा c minus a into c minus b is equal to x की जगह भी आ जाएगा सी। तो कैपिटल जो सी है, ये कैपिटल सी है बड़ा, सी इज इक्वल टू आ जाएगा small c over c minus a into c minus b. अब हमने क्या करना है, ये ए बी सी की जो वैल्यू हमने फाइंड की है इसको वन में पुट कर देना है पहली इक्वेशन में। Putting values of capital A comma B comma C in equation number one. जब वन में पुट करोगे तो आपके पास partial fraction आ जाएगा x over x minus a x minus b x minus c is equal to a की जगह आ जाएगा आपके पास ये पूरी value a over a minus b a minus c into x minus a. Similarly जो आपका दूसरा फैक्टर है वो बी है, प्लस में लिख देंगे b over b over x minus b into जो भी वैल्यूज बी के साथ आई हैं वो है b minus a into b minus c. इसी तरीके से जो लास्ट है वो है सी ओवर आ जाएगा c over x minus c into c minus a c minus b. ये आपके जो है वो partial fraction आ जाएंगे इनका। बाकी जो सोल्यूशन है वो मैं आपको पीडीएफ फाइल में भेज दूंगा, वहाँ से भी आपने इसको टैली करना है। एक आधा क्वेश्चन इसको और देख लेते हैं। बाकी क्वेश्चन में जहाँ मैं रिटन फॉर्म में भेजूँगा उसमें आपको इनके साथ साथ हिंट दिए गए हैं, वहाँ से आपने उसमें हेल्प भी लेनी है। एक और देख लें, हमारे पास जो है वो एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर सेवन एक क्वेश्चन है, देखें ज़रा सेवन को। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि one over one minus x one minus two x into one minus three x. तो ये आपके partial fraction में इसके कन्वर्जन करोगे तो a over one minus x b over one minus two x और प्लस सी ओवर आ जाएगा वन माइनस थ्री एक्स। उसी तरीके से इन इस साइड का समझो एलसीएम लोगे या आप इस एलसीएम से दोनों साइडों पे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा वन इज इक्वल टू, देखें वन माइनस एक्स से ये डिवाइड होगा तो ये आपके पास रह जाएगा a into one minus two x into one minus three x plus b into, ये देखें ये इससे डिवाइड होगा तो वन माइनस एक्स आएगा, वन माइनस थ्री एक्स और लास्ट पे जो सी है सी इंटू क्या आएगा, one minus x into one minus two x आपके पास बच जाएगा, क्योंकि वन माइनस थ्री एक्स। फिर आपने उसी तरीके से इसमें पुटिंग करनी है। पुटिंग पुटिंग कैसे करनी है, put one minus x is equal to zero, इसका मतलब है आपका x is equal to one आ जाएगा इस केस में। देखें ना, माई वन इधर लेके जाओगे माइनस का माइनस माइनस से कैंसिल। जब हम x is one minus x को ज़ीरो पुट करते हैं तो ये वैल्यू आपकी ज़ीरो हो जाती है और ये भी ज़ीरो हो जाती है। इसका मतलब है आंसर जो हमारे पास है वो ए का आ सकता है, one minus two into one, one minus three into one is equal to one है, तो one is equal to a into minus one into minus two, इसका मतलब है ए इज इक्वल टू आ जाएगा, ये टू को इधर ला के डिवाइड करोगे तो वन ओवर टू आ जाएगा। सिमिलरली आपने क्या करना है, पुट कर देना है again one minus two x is equal to zero, इसका मतलब माइनस का two x is equal to minus one, इस मीन के x is equal to one over two आ रहा है हमारे पास। X is equal to one over two आ रहा है तो ये ए जो है वो ज़ीरो हो जाएगा जब वन माइनस टू एक्स को पुट करेंगे ज़ीरो। इसी तरह सी की वैल्यू और बी का आंसर हमें मिलना है, one minus one over two into one minus three over two is equal to, इस साइड पे वन है, वन वन ही रहेगा, इसको हल करें, ये वन बाई टू इधर आ जाएगा माइनस का one by two is equal to one, तो टू टू ज़ा फोर, फोर को इधर ले आओ तो four is equal to minus b, इसका मतलब है बी इज इक्वल टू आ जाएगा माइनस का फोर। तो दो वैल्यूज हमारे पास आ गई हैं। और फिर अगेन पुट करोगे one minus three x is equal to zero, इसका मतलब है कि हमारे पास इस केस में जो है minus three x is equal to minus one, x is equal to आ जाएगा वन ओवर थ्री। इसको आप पुट करें, उसमें पुटिंग करेंगे तो आपके पास आ जाएगा वन इज इक्वल टू, इस केस में जब वन माइनस थ्री एक्स को ज़ीरो रखोगे तो ए के साथ ज़ीरो, बी के साथ सी का आंसर आना है, c into one minus one over three, one minus two over three आ जाएगा। इसको सॉल्व करें, one is equal to c into आ जाएगा two over three into one over three, तो आपके पास आ जाएगा सी इज इक्वल टू, ये नाइन उधर मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड, तो c is equal to nine by two. फिर आप इन वैल्यूज़ को, इसको बेशक इक्वेशन नंबर वन कहें, putting put putting value of a b c in one, तो आपके partial fraction आ जाएगा one over one minus x into क्या आ रहा है one minus two x into one minus three x, एक ही जगह आ जाएगा वन बाई टू, तो one over two into one minus x. फिर नेक्स्ट है प्लस बी के लिए आपके पास आ रहा है, बी की वैल्यू जो है वो पुट करोगे तो आ जाएगी one over क्या था b minus four minus four over one minus two x, ये पहले प्लस माइनस माइनस कर देना और प्लस सी की वैल्यू आ रही है नाइन बाई टू, तो यहाँ आ जाएगा नाइन ओवर टू और नीचे इसके साथ आएगा वन माइनस थ्री एक्स। तो यही हमारा सोल्यूशन है। बाकी के क्वेश्चंस आपने जो है वो रिटर्न फॉर्म में जो मैं आपको भेजूँगा वहाँ से कोशिश करनी है कि तमाम को सॉल्व करें। और एक्सरसाइज फाइव फोर पॉइंट वन जो एम टी और सी टी वाले बच्चे हैं और nine point one E T वाले बच्चे जल्द से जल्द इसको कंप्लीट करें ताकि नेक्स्ट टाइम हम जब फोर पॉइंट टू और नाइन पॉइंट टू करें तो आपको इसमें कोई मसला ना हो। अल्लाह हाफ़िज़।